हाय दोस्तों, Kerala Flavor चैनल पर सबका स्वागत है। आज हम bun dosa की रेसिपी देखेंगे। ये बहुत ईजी एंड टेस्टी रेसिपी है, इंस्टेंटली बना सकते हैं। तो देखेंगे ये कैसे बनाते हैं। इसके लिए एक कप Idli rice चाहिए। मैंने यहाँ पे Idli rice यूज़ किया है, आप रॉ राइस यूज़ कर सकते हैं। Idli rice से थोड़ा ज़्यादा अच्छा टेक्सचर मिलेगा। अब हम मेथी सीड्स डालेंगे इसमें, उसके बाद सोक करेंगे। चार घंटे के लिए भिगो के रखा है मैंने यहाँ पे। अब हम हाफ़ कप Poha लेंगे और उसमें half cup Buttermilk ऐड करेंगे। दही थोड़ा सा आ, पतला करके ऐड कर सकते हैं आप, हाफ़ कप ही ले रही हूँ एक कप राइस के लिए। अब हम इसको भिगो के रखेंगे, पाँच मिनट ही रखना है क्योंकि ये बहुत जल्दी सोक हो जाएगा। अब हम इसको मिक्सर में डालेंगे और राइस को भी डालेंगे और साथ में ग्राइंड करेंगे। अच्छे से ग्राइंड करेंगे हम, अच्छे से मतलब ऐसे स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। अब देखिए ये अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अब हम इसमें पानी थोड़ा सा डालेंगे और उसके बाद नमक भी डालेंगे। नमक टेस्ट के हिसाब से डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं तो हाथ से ही मिक्स कर रही हूँ। फिर फर्मेंटेशन के लिए सात घंटे के लिए रख रही हूँ। अगर आपको ऐसे फर्मेंटेशन के लिए रखना नहीं, तुरंत बनाना है तो सोडा डाल सकते हैं और बना सकते हैं। अब देखिए अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और उसके बाद हम इसके लिए थोड़ा सा तड़का बनाएंगे। तो नारियल का तेल में सरसों डाल के फिर उसमें हरी मिर्च और अदरक डालेंगे और एक स्पून प्याज डालेंगे। प्याज डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हींग डालना है वन बाई फोर टी स्पून। थोड़ा सा ही प्याज डालना है, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको और कुछ वेजिटेबल्स कैरेट वगैरह डालना है तो डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये तड़का बैटर में डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और एक कढ़ाई में ऐसे बैटर को डाल के ऐसे फैलना नहीं है क्योंकि ये bun dosa है तो ऐसे बन जैसे दिखेगा। बैटर डाल के मीडियम फ्लेम पर रख के कुक करेंगे हम, ढक के रख के। उसके बाद एक साइड अच्छे से कुक हो गया तो ऐसे पलट लेंगे और थोड़ा सा ऑयल या घी डाल सकते हैं आप। दोनों साइड अच्छे से पक गया तो हम इसमें से निकालेंगे। वैसे ही बाकी का भी बनाएंगे, बिना तड़के का भी बना सकते हैं ऐसे प्लेन। देखिए इसमें तो ऐसे Urad dal वगैरह नहीं यूज़ करते हैं हम, ऐसे ही bun dosa बनाते हैं। बहुत टेस्टी एंड easy recipe है, इंस्टेंटली भी बना सकते हैं। देखिए इसके अंदर तो बहुत सॉफ्ट है और अच्छे से फ्लफ़ी हो गया है। मैंने यहाँ पे फर्मेंट करके बनाया है तो इसलिए ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप सब लोग ऐसे ही ट्राई करके देख लीजिए, बहुत टेस्टी एंड easy recipe है। ये मैं टमाटर चटनी के साथ खा रही हूँ, नारियल की चटनी के साथ भी खा सकते हैं, नहीं है तो सांभर भी यूज़ कर सकते हैं। और चटनी की रेसिपीज़ की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर देती हूँ, आप चेक कर सकते हैं अगर आपने अभी तक देखा नहीं है तो। ट्राई करने के बाद आपके फीडबैक्स कमेंट कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया तो लाइक करना ना भूलें। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching.